नमस्कार, मैं हूं सत्यपाल और आप देख रहे हैं CWB Hindi News. Shak Samvat 1945, Vikram Samvat 2080, आज मार्गशीर्ष मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि और दिन मंगलवार है। तदनुसार अंग्रेजी तारीख 5 दिसंबर सन 2023। सबसे पहले आज के मुख्य समाचार। फरलो के दो हफ्ते बाद एक्टिव हुआ राम रहीम, हरियाणा में नशे के खिलाफ शुरू की मुहिम। राजस्थान की हार में हरियाणा कांग्रेस के लिए कई सबक, गुटबाजी भारी पड़ेगी, संगठन सबसे कमजोर कड़ी, अकेले ओपीएस से मैजिक की उम्मीद नहीं की जा सकती। हरियाणा सरकार का सेक्सुअल क्राइम पर बड़ा फैसला, दोषी को नहीं मिलेंगी सरकारी सुविधाएं, पेंशन के साथ ही आर्म्स लाइसेंस भी होगा सस्पेंड। सोनीपत में सीएम की 3000 बुजुर्गों को पेंशन की सौगात, मनोहर लाल खट्टर बोले हरियाणा में बीजेपी की हैट्रिक पक्की। हरियाणा के सरकारी स्कूलों में अब दो बार होगी प्री बोर्ड परीक्षाएं, शेड्यूल हुआ जारी। जींद में हरियाणा सीएम की बड़ी घोषणाएं, कहा चार जगह कौशल विकास केंद्र खोले जाएंगे, संत शिरोमणि सेन के नाम चौक और सड़क। रोहतक मठ के महंत राजस्थान सीएम की दौड़ में, चुनाव से पहले अमित शाह और आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत उनके यहां मिलने आए, बाबा बालकनाथ की तारीफ की थी। रोहतक में कांग्रेस के कार्यक्रम में हंगामा, दीपेंद्र हुड्डा के जाते ही भड़के पिछड़ा वर्ग के नेता, बोले कोई घोषणा नहीं की, कांग्रेसियों से उलझे। हरियाणा उच्चतर शिक्षा विभाग का बड़ा फैसला, अब लोगों या संस्थाओं से जमीन पट्टे पर लेकर खोले जा सकेंगे निजी विश्वविद्यालय। झज्जर में इनेलो प्रदेश अध्यक्ष नफे सिंह राठी का पूर्व सीएम भूपेंद्र हुड्डा पर वार, नफे सिंह राठी बोले जहां गए वहीं कांग्रेस का बंटाधार कर कर आए, जजपा खत्म। नहरी पानी से लहलाई गई दक्षिण हरियाणा की धरती, महेंद्रगढ़ माइनर के जीर्णोद्धार पर खर्च होंगे 30 करोड़ रुपए। मिजोरम के मुख्यमंत्री जोरमथंगा चुनाव हारे, जेडपीएम को 40 में से 27 सीटें मिली, एमएनएफ 10, भाजपा 2 और कांग्रेस एक सीट पर जीती। तमिलनाडु आंध्र प्रदेश से आज टकराएगा साइक्लोन मिचोंग, 80 साल में चेन्नई में सबसे ज्यादा बारिश, 5 की मौत, 204 ट्रेनें और 70 फ्लाइट कैंसिल। और अब खबरें विस्तार से। दो दिन की बारिश के बाद हरियाणा में कोहरे का कहर जारी है। मौसम विभाग ने इसको देखते हुए आज कोहरे को लेकर येलो अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग ने संभावना जताई है कि सुबह 10 बजे तक सड़कों पर दृश्यता काफी कम रहेगी। नेशनल हाईवे और स्टेट हाईवे पर सुबह शाम 10 मीटर विजिबिलिटी रिकॉर्ड की गई है। ऐसे हालातों में विभाग की ओर से वाहन चालकों को जरूरी होने पर सफर करने की सलाह दी गई है। विभाग ने दिसंबर और जनवरी दो महीने कोहरे पड़ने की संभावना जताई है। वहीं घना कोहरा व रात के समय गिरता तापमान गेहूँ, जौ व सरसों की फसलों के लिए वरदान साबित होने वाला है। खेतीबाड़ी विशेषज्ञों के मुताबिक बात करें तो आलू की फसल में कुछ बेलदार सब्जियों को छोड़ दें तो सभी फसलों के लिए ठंड व कोहरा लाभप्रद ही साबित होगा। हरियाणा में महिलाओं और बच्चों के खिलाफ यौन अपराधों के आरोपियों के खिलाफ सरकार ने सख्त कदम उठाया है। सरकार की ओर से इस मामले के आरोपियों को उनसे सामाजिक पेंशन, छात्रवृत्ति और हथियार लाइसेंस सहित सभी सरकारी सुविधाएं वापस लेने का बड़ा फैसला किया है। इन अपराधों में बलात्कार, बलात्कार का प्रयास, यौन उत्पीड़न, निर्वस्त्र करना, पीछा करना, छेड़छाड़, तस्करी और शोषण और यौन अपराधों से बच्चों की सुरक्षा अधिनियम के तहत कोई भी धारा शामिल है।
हरियाणा कांग्रेस पार्टी के लिए राजस्थान चुनाव बड़ा सबक होंगे। इसके तीन बड़ी वजहें सामने आई हैं। पहली वजह नेताओं की गुटबाजी है। राजस्थान में सत्ता में रहते हुए भी पार्टी को गुटबाजी के कारण बड़ी हार का सामना करना पड़ा। वहीं मध्य प्रदेश में भी कमलनाथ और दिग्विजय की गुटबाजी का खामियाजा पार्टी को भुगतना पड़ा है। ऐसे में अगर हरियाणा में कांग्रेस गुटबाजी खत्म नहीं हो पाई तो मुश्किलें बढ़ सकती हैं। गुटबाजी के कारण हरियाणा में पार्टी साढ़े नौ सालों से संगठन तक खड़ा नहीं कर पाई है। अभी भी संगठन सिर्फ प्रदेश अध्यक्ष के नाम पर चल रहा है। संगठन नहीं होना पार्टी की सबसे बड़ी कमजोरी साबित हो रही है। देश के चार राज्यों में रविवार को आई विधानसभा चुनाव नतीजों और इनमें भाजपा को मिले प्रचंड समर्थन के बाद पार्टी के नेता दूसरे दलों के नेताओं पर सीधा हमला बोल रहे हैं। हरियाणा के गृह मंत्री अनिल विज ने भी आम आदमी पार्टी यानी आप और जननायक जनता पार्टी यानी जेजेपी पर तीखा प्रहार किया है। उन्होंने पांच राज्यों में आम आदमी पार्टी की सात सौ से अधिक सीटों पर जमानत जब्त होने पर चुटकी ली, तो वहीं अनिल विज ने कहा कि आप अब आम आदमी पार्टी नहीं, वहीं जेजेपी यानी जमानत जब्त पार्टी हो गई है। फरलो लेकर जेल से बाहर आया राम रहीम करीब दो हफ्ते बाद फिर से एक्टिव हो गया है। उत्तर प्रदेश के बागपत आश्रम से डेरा प्रमुख ने हरियाणा सीएम मनोहर लाल खट्टर द्वारा नशे के खिलाफ चल रही मुहिम शुरू कर दी है। इस मुहिम के जरिए राम रहीम सूबे के तेरह जिलों के लोगों को नशे के खिलाफ जागरूक करेगा। आश्रम की ओर से डेरा प्रमुख के कार्यक्रम का शेड्यूल बनाकर जारी किया गया है। हालांकि तीन दिसंबर से इसकी शुरुआत हो चुकी है, जो कि नौ दिसंबर तक जारी रहेगी। इस बार हरियाणा सरकार की ओर से रोहतक की सुनहरा जेल में बंद डेरा सच्चा सौदा के प्रमुख गुरमीत राम रहीम को फिर से इक्कीस दिन की फरलो की मंजूरी दी गई है। आपको बता दें कि आश्रम की ओर से जारी शेड्यूल के मुताबिक 9 दिसंबर तक का समय दिया गया है। 5 दिसंबर यानी आज राम रहीम वर्चुअल रूप से कुरुक्षेत्र और भिवानी जिले के लोगों को संबोधित करेगा। इसके बाद कल यानी 6 दिसंबर को पानीपत और फतेहाबाद, 7 दिसंबर को अंबाला महेंद्रगढ़, 8 दिसंबर को फरीदाबाद हिसार और 9 दिसंबर को टोहाना करनाल व डबवाली शामिल है। हरियाणा के रोहतक स्थित अस्थल बोहर मठ के महंत बाबा बालकनाथ तिजारा सीट से जीत के बाद राजस्थान सीएम की दौड़ में शामिल हो गए हैं। बाबा बालकनाथ को प्रबल दावेदार इसलिए भी माना जा रहा है क्योंकि पिछले दिनों ही अस्थल बोहर मठ में आयोजित कार्यक्रम में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह, आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत, बाबा रामदेव, यूपी सीएम योगी आदित्यनाथ पहुंचे थे। इस दौरान कार्यक्रम में उपस्थित साधुओं ने बाबा बालकनाथ को सीएम बनाने की आवाज उठाई थी। हालांकि केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने सीएम पद के लिए नाम की घोषणा तो नहीं की, लेकिन बाबा बालकनाथ की सराहना जमकर की थी। इसी वजह से उनके सीएम बनने को लेकर कयास तेज हो गए हैं। हालांकि राजस्थान में सीएम पद को लेकर फिलहाल सात नेताओं के नाम चर्चा में है, जिनमें पूर्व सीएम वसुंधरा राजे, गजेंद्र सिंह शेखावत, दिया कुमारी के नाम प्रमुख रूप से हैं। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने सोमवार को जींद में कई घोषणाएं की। उन्होंने कहा कि प्रदेश में चार जगह रोहतक, गुरुग्राम, हिसार और अंबाला में कौशल विकास केंद्र खोले जाएंगे। अगर ये सफल रहते हैं तो फिर सभी जिलों में विस्तार किया जा सकता है। सीएम मनोहर लाल सोमवार को जींद के एकलव्य स्टेडियम में प्रदेश स्तरीय संत शिरोमणि श्री सेन जी महाराज की जयंती में पहुंचे थे। इस दौरान उन्होंने पाँच सौ करोड़ की विभिन्न परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास किया। इस मौके पर मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने कहा कि श्री सेन जयंती पर चार दिसंबर को विशेष दिवस के रूप में मनाया जाएगा। सरकार द्वारा समाज की दशा को ठीक करने के लिए महापुरुषों की जीवनियां व शताब्दियां मनाने का काम किया जा रहा है। मनोहर लाल खट्टर ने कहा कि हमारे समाज में कई अन्य जातियां भी हैं जिनके महापुरुष हुए हैं, लेकिन हर समाज के महापुरुष के नाम पर छुट्टियां कर दी गई तो सिस्टम बिगड़ जाएगा।
ऐसे में विचार किया गया है कि सरकार तीसरी श्रेणी बनाते हुए हरियाणा सरकार के कैलेंडर में लिखेगी विशेष दिवस, ताकि सबको याद रहे कि उस दिन किस संत की जयंती है। कार्यक्रम से पहले मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने तेग बहादुर गुरुद्वारा में माथा टेका। हरियाणा के रोहतक में सोमवार को कांग्रेस के पिछड़ा वर्ग सम्मेलन में बवाल हो गया। मुख्य अतिथि सांसद दीपेंद्र सिंह हुड्डा के जाने के बाद पिछड़ा वर्ग के नेता सुरेंद्र पांचाल ने हंगामा शुरू कर दिया। पांचाल ने कहा कि पिछड़ा वर्ग के लिए विधानसभा में 25 व लोकसभा में तीन टिकटों की मांग की थी, उसके ऊपर दीपेंद्र हुड्डा ने कुछ भी नहीं बोला, कोई घोषणा वर्ग के लिए नहीं की। इसका कांग्रेस समर्थकों ने विरोध किया, जिसके बाद सुरेंद्र पांचाल और कांग्रेस समर्थक उलझ गए। हालांकि बाद में कार्यक्रम आयोजक कुलदीप उर्फ केडी व अन्य नेताओं ने मामला शांत करवाया। दीपेंद्र हुड्डा ने कहा कि हरियाणा में चुनाव का डंका बज चुका है। उन्होंने तीन प्रदेशों में भाजपा की जीत पर कहा कि हरियाणा में स्थिति अलग है। प्रदेश में कांग्रेस की सरकार हिमाचल, तेलंगाना और कर्नाटक की तरह बनेगी। चुनाव में मोदी फैक्टर पर कहा कि ये नेता हिमाचल और कर्नाटक के चुनाव के समय भी थे। हरियाणा में निश्चित रूप से बदलाव होगा और कांग्रेस पार्टी सरकार बनाएगी। जींद के उचाना में पूर्व केंद्रीय मंत्री एवं कांग्रेस नेता जयप्रकाश ने कहा कि अभी चुनाव लड़ने का उनका कोई मन नहीं है, वह अपने बेटे को कलायत से विधानसभा चुनाव लड़वाएंगे। आदमपुर उपचुनाव भी कांग्रेस हाईकमान के कहने पर लड़ा था, अब कांग्रेस हाईकमान कहेगी तो हिसार लोकसभा का चुनाव लड़ेंगे। कुलदीप बिश्नोई का नाम लिए बिना निशाना साधते हुए जयप्रकाश ने कहा कि राजनीति के बड़े घरानों से उनका टकराव होता रहता है। इन घरानों को पता है कि उनको टक्कर अगर कोई दे सकता है तो वह जयप्रकाश ही दे सकता है। जनता जनार्दन जो फैसला करती है वो मानना पड़ता है। हरियाणा इनेलो के प्रदेश अध्यक्ष नफे सिंह राठी ने कहा है कि पूर्व सीएम भूपेंद्र सिंह हुड्डा के तीन राज्यों में चुनाव में जहां जहां पांव पड़े वहीं कांग्रेस प्रत्याशी हार गए। उन्होंने दावा किया कि वे बीजेपी के इशारे पर बयानबाजी करते रहते हैं। इनेलो चाहती है कि एनडीए के खिलाफ मजबूत गठबंधन बने, लेकिन इसमें हुड्डा रोड़ा डाल रहे हैं। नफे सिंह राठी सोमवार को झज्जर में इनेलो कार्यकर्ताओं व नेताओं की मीटिंग में बोल रहे थे। बैठक के बाद पत्रकारों से बातचीत में इनेलो प्रधान ने कहा कि पूर्व सीएम भूपेंद्र सिंह हुड्डा के राजस्थान और मध्य प्रदेश में जहाँ जहाँ पैर पड़े हैं वहाँ कांग्रेस का बंटाधार हो गया है। वे कांग्रेस को हरवा कर आ गए हैं। उन्होंने कहा कि हुड्डा कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष से बयान दिलवाते रहते हैं कि हम 10 के 10 लोकसभा सीटों पर चुनाव लड़ेंगे, हमारी पूरी तैयारी है, हमें हरियाणा में किसी के साथ गठबंधन की कोई जरूरत नहीं है। असल में वो सब बीजेपी के इशारे पर कहते हैं। राजस्थान में जेजेपी पार्टी के चुनाव लड़ने के सवाल पर नफे सिंह राठी ने कहा कि हमें पहले से पता था, लेकिन जेजेपी के लोग बयान देते थे हमारी चाबी से राजस्थान की सत्ता का ताला खुलेगा, लेकिन राजस्थान में लोगों ने जेजेपी की चाबी ही छीन ली। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर सोमवार को सोनीपत के दीन बंधु छोटूराम यूनिवर्सिटी में वृद्धावस्था सम्मान समारोह एवं जन संवाद कार्यक्रम में पहुंचे। मुख्यमंत्री ने बटन दबाकर सोनीपत के तीन हजार से ज्यादा लाभार्थियों को वृद्धावस्था सम्मान की स्वीकृति दी। वहीं मुख्यमंत्री ने सोनीपत जिले के सभी ब्लॉक के बुजुर्गों को वृद्धावस्था सम्मान भत्ता सर्टिफिकेट देकर बधाई दी। मनोहर लाल खट्टर ने कहा कि तीन राज्यों में भाजपा ने जीत की हैट्रिक लगाई है और अब हरियाणा में भी हैट्रिक लगाई जाएगी। सीएम ने पंजाब की आप सरकार पर निशाना साधा और कहा कि वे घोषणाएं बड़ी बड़ी कर देते हैं, कटोरा उठाकर केंद्र सरकार के पास चले जाते हैं। मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने कांग्रेस पर निशाना साधा और कहा कि लोग सत्ता में आने के लिए पता नहीं क्या क्या बोलते हैं, उन्होंने कटाक्ष करते हुए कहा कि जब लोग सत्ता में थे तो उस वक्त ये घोषणा वाला काम क्यों नहीं किया। पेंशन के लिए बुजुर्गों को धक्के खाने पड़ते थे, जूतियां टूट जाती थी और कई साल तक पेंशन नहीं बनती थी, लेकिन बीजेपी की सरकार में साठ साल होते ही अगले महीने से ही पेंशन शुरू हो जाती है। गलत आदमी पेंशन न ले, इसके लिए वेरिफिकेशन भी लगातार चल रहे हैं। मुख्यमंत्री ने कहा कि योग करें और आयुर्वेदिक चीजें खाओ और नशा से दूर रहो। हरियाणा के सरकारी स्कूलों में अब बोर्ड परीक्षा से पहले दो बार प्री बोर्ड परीक्षाएं आयोजित होंगी। इससे परिणाम को बेहतर करने का प्रयास किया जा रहा है। इस बारे में जिले के सभी स्कूल के मुखियाओं को दिशा निर्देश जारी कर दिया गया है। कक्षा दसवीं और कक्षा बारहवीं की बोर्ड परीक्षाओं के लिए शिक्षा विभाग की ओर से शेड्यूल जारी कर दिया गया है। सोमवार से प्री बोर्ड परीक्षाएं शुरू हो गई है। पहले दिन दसवीं कक्षा की हिंदी और बारहवीं कक्षा में अंग्रेजी की परीक्षा हुई है, जबकि दूसरी प्री बोर्ड जनवरी फरवरी में आयोजित की जाएगी। इसका उद्देश्य बेहतर परीक्षा परिणाम लाना है। राजस्थान और हरियाणा को एक और एक्सप्रेसवे की सौगात मिलने जा रही है। यह ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे छह लेन और छियासी किलोमीटर लंबा होगा। छियासी किलोमीटर लंबा यह ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे को ट्रांस हरियाणा एक्सप्रेसवे से जोड़ने का काम करेगा। यह हाईवे हरियाणा के नारनौल से राजस्थान के अलवर तक बनाया जाएगा। इस प्रोजेक्ट पर करीब चौदह सौ करोड़ रुपए खर्च होंगे। इस एक्सप्रेसवे के बनने से लोगों को अम्बाला से मुंबई आने जाने में तीन से चार घंटे की बचत हो सकती है। यह एक्सप्रेसवे दिल्ली एनसीआर पर ट्रैफिक का बोझ कम करेगा। इतना ही नहीं, मुंबई और उत्तर भारत के राज्यों में यात्रा का समय भी कम हो जाएगा। यह राजस्थान में कोटपुतली के पास पनियाला गांव के पास दिल्ली जयपुर एक्सप्रेसवे से जुड़ा होगा। फिलहाल अंबाला से मुंबई जाने के लिए वाहनों को दिल्ली में प्रवेश करना पड़ता है। दिल्ली में भारी ट्रैफिक के कारण डेढ़ से दो घंटे का अतिरिक्त समय लग रहा है। दक्षिण हरियाणा के लोगों के लिए एक अच्छी खबर सामने आई है। नांगल चौधरी से बीजेपी विधायक डॉक्टर अभय सिंह यादव ने बताया कि महेंद्रगढ़ विधानसभा क्षेत्र की प्यासी धरती की प्यास को बुझाने के लिए महेंद्रगढ़ माइनर का जीर्णोद्धार करवाया जाएगा, जिस पर तकरीबन तीस करोड़ रुपए की लागत राशि खर्च होने वाली है। उन्होंने बताया कि इसके लिए टेंडर हो चुका है और वर्क भी अलॉट हो चुका है। एक साल के भीतर इस पर काम पूरा होने की उम्मीद है, जिसके बाद इलाके के लोगों को सिंचाई के लिए पानी मिल सकेगा। विधायक डॉक्टर अभय सिंह यादव दस दिसंबर को दोंगड़ा अहिर में होने वाली जन विश्वास रैली के लिए न्योता देने के दौरान ग्रामीणों को संबोधित करते हुए जानकारी साझा की। आने वाले समय में नहरी पानी का दोहन और कृष्णावती नदियों के पानी के स्तर में भी और अधिक सुधार होगा। उन्होंने कहा कि महेंद्रगढ़ जिले की राजनीति को नई दिशा देने के लिए एक जन विश्वास रैली आयोजित करने जा रहे हैं, जिसमें क्षेत्र के लोगों के सहयोग की आवश्यकता है, ताकि दिखाया जा सके कि दक्षिण हरियाणा की जनता एकजुट व संगठित है। इस महीने यानी दिसंबर में आपको कई जरूरी काम निपटाने होंगे। अगर आपका डीमेट अकाउंट है और आपने अभी तक उसमें नॉमिनी ऐड नहीं किया है तो 31 दिसंबर तक कर लें। ऐसा न करने पर आपका अकाउंट फ्रीज हो सकता है। इसके अलावा इस महीने आधार को भी फ्री में अपडेट करने की डेडलाइन खत्म होने जा रही है। फ्री में आधार अपडेट कराने के लिए चौदह दिसंबर तक का समय दिया है। भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई ने सभी बैंकों को अपने ग्राहकों को बैंक लॉकर के नए समझौते पर साइन करवाने के लिए भी कहा है। ये काम बैंक को इकतीस दिसंबर दो हजार तेईस तक पूरा करना होगा। अगर आपका भी किसी भी ब्रांच में बैंक लॉकर है तो वहां जाकर अपने नए बैंक लॉकर एग्रीमेंट पर साइन जरूर कर दें, वरना आपको बाद में परेशानी हो सकती है। वहीं IDBI bank special deposit scheme Amrit Mahotsav चला रहा है। इसमें तीन सौ दिन और चार सौ चौवालीस दिन की एफडी में निवेश करना होगा। तीन सौ पिछहत्तर दिन की एफडी पर सामान्य नागरिकों को सात दशमलव एक शून्य प्रतिशत ब्याज, जबकि सीनियर सिटीजन को सात दशमलव छह शून्य प्रतिशत ब्याज दर दिया जाएगा। इसमें इकतीस दिसंबर तक निवेश किया जा सकता है। आज खबरों में बस इतना ही। देखते रहिए आपका अपना हरियाणा का सबसे बेहतरीन news channel CWB Hindi news. नमस्कार, आपका दिन शुभ रहे।